नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel objective Center पर। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे ACTT fitter objective question देखेंगे। ये प्रीवियस ईयर का पेपर है, इसको हम लोग देखेंगे प्रीवियस ईयर का पेपर। तो चलिए देखते हैं। Steel authority of India limited का है ये। ये सब आप निर्देश आप लोग पढ़ सकते हैं। ये एग्जाम में आया हुआ है, प्रीवियस ईयर का पेपर है, official paper है। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे सारे क्वेश्चन, जल्दी जल्दी देखेंगे, वीडियो को हम लोग ज़्यादा लंबा नहीं खींचेंगे। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, खराद लेथ की एक इकाई जिसमें गति का चयन करने के लिए खराद तुर्क तथा नियंत्रक लीवर लगे हों को क्या कहा जाता है? तो इसे हम लोग बोलते हैं अग्र स्कंध, यानी कि हेड स्टॉक बोलते हैं। तो इसका ए ऑप्शन से हो जाएगा अग्र स्कंध। दूसरा क्वेश्चन है, किसी पदार्थ के गुणधर्म जिसके कारण भार को हटाने के पश्चात कोई भी पिंड अपने मूल आकृति में लौट आता है तो उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन है प्लास्टिकता, प्रत्यास्थता, तन्यता, विकृति, ऊर्जा। तो किसी पदार्थ के गुणधर्म जिसके कारण भार को हटाने के पश्चात कोई भी पिंड अपनी मूल आकृति में लौट आता है तो उसे हम लोग बोलते हैं प्रत्यास्थता, यानी कि इलास्टिसिटी बोलते हैं उसे। तो इसका बी ऑप्शन से हो जाएगा प्रत्यास्थता। यहाँ पे आपको इंग्लिश में सॉल्व किया हुआ है। तीसरा क्वेश्चन है, निम्नांकित में से किसमें द्रुत परिवर्तन यांत्रिकी का प्रयोग किया जाता है, यानी कि क्विक रिटर्न मैकेनिज्म का उपयोग किसमें किया जाता है? तो क्विक रिटर्न मैकेनिज्म का जो उपयोग किया जाता है ये किया जाता है शिपिंग मशीन में। तो इसका डी ऑप्शन से हो जाएगा संरूपण मशीन। चौथा क्वेश्चन है कि गलत कथन को चुनना है। तो इसमें है खराद पर विभिन्न तुर्क गतियां ज्यामितीय अनुक्रम बनाती हैं। खराद के अग्रणी पेंच में गहरी चूड़ियाँ होती हैं। खराद केंद्रों में मानक टेपर्स लगाए जाते हैं जिन्हें मोर्से टेपर कहते हैं। डी है खराद में टम्बलर गियर का प्रयोग तुर्क गति कम करने के लिए किया जाता है। तो इसका यही गलत ऑप्शन है, तो इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। खराद में टम्बलर गियरों का प्रयोग तुर्क गति कम करने के लिए किया जाता है। पांचवा क्वेश्चन है, नासिका त्रिज्या सहित एक टर्निंग औजार होता है, यानी कि turning tool with nose radius is a multiple point tool, single point tool, two point tool और डी है नन ऑफ these. तो जो टर्निंग टूल होता है नोज, इसका with a nose radius is a single point cutting tool है, यानी कि एक एकल बिंदु औजार होता है। छठा क्वेश्चन है, किसी लेथ पर दो एम एम पिच की पेंच चूड़ी काटनी है तो अग्रण की पेंच छः एम एम है, ये तुर्क गति साठ आर पी एम, तो अग्र पेंचर की गति होगी ये होगी बीस आर पी एम। यहाँ पे हम सॉल्व नहीं करा रहे हैं, सिर्फ आपको क्वेश्चन पेपर दिखा रहे हैं किस तरह के ये एग्जाम में क्वेश्चन आता है। ये प्रीवियस ईयर का पेपर है।
सातवां क्वेश्चन है, संरूपण यंत्र का आघात 250 एम एम है, यह प्रति मिनट 30 दोहरा आघात करती है। प्राचलन की कुल औसत गति होगी, तो यह जो होगी ये होगी 7.5 M M per minute, sorry 7.5 metre per minute हो गई है। आठवां क्वेश्चन है, लेथ पर ढलाई के मशीनिंग हेतु किसमें पकड़ना जाना चाहिए? तो लेथ पर ढलाई के मशीनिंग हेतु इसे हम लोग पकड़ते हैं फोर्जा चक में। इसका डी ऑप्शन से हो जाएगा फोर्जा चक। हमने Fitter का बहुत सारा क्वेश्चन करा चुके हैं, तो आप वहाँ पे प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं, प्ले लिस्ट में मिल जाएगा सारा वीडियो Fitter का। यहाँ पे सिर्फ आपको क्वेश्चन बता रहे हैं कौन सा क्या है बस, और कुछ नहीं। नौवां क्वेश्चन है, वर्गाकार चूड़ियाँ अक्सर निम्न पर पाई जाती हैं। तो वर्गाकार चूड़ियाँ जो पाई जाती हैं मशीनी औजारों का आरंभ आभरण तंत्र में पाया जाता है, तो इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, feed mechanism of machine tools. दसवां क्वेश्चन है, ड्राइंग में सतही रुचिता निम्न द्वारा परिलक्षित की जाती है, यानी कि surface roughness on a drawing is represented by, तो ये किया जाता है ट्रायंगल द्वारा, तो इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा त्रिकोण। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, मीट्रिक वी चूड़ियों का कोण निम्न होता है। तो मीट्रिक वी चूड़ियों का जो कोण होता है ये होता है सिक्सटी डिग्री। पी अंतराल के वर्गाकार चूड़ियों की चौड़ाई कितनी होती है? तो पी अंतराल के वर्गाकार चूड़ियों की चौड़ाई तो जीरो पॉइंट फाइव पी होती है, तो इसका बी ऑप्शन से हो जाएगा। तेरह नंबर क्वेश्चन है, पेंच चूड़ी पेंच गेज की चूड़ियों का अंतराल पॉइंट फाइव एम एम है, थिम्बल पर भागों की संख्या ट्वेंटी फाइव है, पेंच गेज का न्यूनतम गणन क्या है? तो ये होता है zero point zero two M M. चौदह नंबर क्वेश्चन है, सहनशीलता की द्विपक्षीय प्रणाली में सहनशीलता की अनुमति निम्न पर दी जाती है, यानी कि in a bilateral system of tolerance the tolerance is allowed on, ये होगा both side of the nominal size, यानी कि अभिहित आमाप के दोनों तरफ। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, hardness of a gearing wheel is specified by the, यानी कि घिसाई पहिए की कठोरता किसके द्वारा निर्दिष्ट की जाती है? तो यह की जाती है लेटर ऑफ अल्फ़ाबेट, वर्णमाला के अक्षर द्वारा की जाती है, तो इसका भी ऑप्शन सही हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन है, which of the these material can be cut with a rasp cut file, यानी निम्न से कौन सामग्री के उद्दंत रेती से काटा जा सकता है? तो ये काटा जाता है वुड। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, cast iron and steel pipe are product produced by, तो cast iron and steel pipe are produced by ट्रू सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग यानी कि वास्तविक अपकेंद्रीय ढलाई के द्वारा काटा जाता है। ढलवा लोहा और इस्पात के पाइपों जो बनाए जाते हैं ये वास्तविक अपकेंद्रीय ढलाई द्वारा बनाए जाते हैं, तो इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अठारह नंबर क्वेश्चन है, त्रिज्या आर के एक पहिए में आर त्रिज्या का एक्सल फिट हुआ है, जब पहिए की रस्सी पर शक्ति पी का प्रयोग किया जाता है तो एक्सल रस्सी द्वारा डब्ल्यू भार उठाया जा सकता है। उस स्थिति में पहिए और एक्सल की मशीनी दक्षता निम्न द्वारा व्यक्त की जाती है। तो ये जो की जाती है व्यक्त, ये की जाती है डब्ल्यू आर बटा पी आर, तो इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, डब्ल्यू आर बटा पी आर। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, for holding the irregular shape job in lathe machine which of the following chuck to be used. तो यानी कि खराद की मशीन पर अनियमित आकार के कृत्य को थामे रखने के लिए निम्न से किस प्रकार के चक का प्रयोग किया जाता है। तो खराद की मशीन पर अनियमित प्रकार के कृत्य को थामने रखने के लिए हम लोग जो चक प्रयोग करते हैं वो रहता है फोर चक, तो इसे हम लोग बोलते हैं इंडिपेंडेंट चक भी बोलते हैं, तो इसका भी ऑप्शन सही हो जाएगा। बीस number question, any object placed behind vertical plane VP and below horizontal plane then object fall in, यानी कि कोई भी वस्तु जिसे ऊर्ध्वाधर समतल के पीछे और क्षैतिज समतल के नीचे रखा जाता है वह होती है, यह होती है तीसरे वृत्त में यानी कि थर्ड क्वाड्रेंट में होती है, तो इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है, skew surface in a surface which, तिरछी सतह ऐसी सतह होती है जो, जो होती है inclined to H P V P and P P, तो इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, एच पी वी पी और पी पी के तरफ आनत होती है। बाईस नंबर क्वेश्चन है, a grinding wheel is specified as W A sixty M V twenty two, the symbol M represents, यानी कि एक अपघर्षक पहिया आगे बढ़ के अनुसार विशिष्टकृत है, तो डब्ल्यू ए साठ एम वी बाईस प्रति एम में चिन्ह क्या बताता है, तो यह बताता है ग्रेड को, जिसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा grade. Twenty three number question है, which of the following gauge is use to measuring the clearance between two mating parts, यानी दो मिलने वाले हिस्सों के बीच अवकाश मापने के लिए किस गेज का प्रयोग किया जाता है। तो मेटिंग पार्ट जो होते हैं उनको मापने के लिए बीच का जो क्लियरेंस होता है उनको नापने के लिए हम लोग फिलर गेज का प्रयोग करते हैं, तो इसका ये ऑप्शन हो जाएगा फिलर गेज। ये प्रीवियस ईयर का पेपर है, official paper है, बस हम आपको दिखा रहे हैं कि ये क्वेश्चन कैसे पूछता है, बस बाकी हम सॉल्व नहीं करा रहे हैं। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है, match list first with list second and select the correct answer using the codes given below the list first and list second, यानी कि सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलान करना है। तो एक तरफ है ductility, toughness, endurance limit, resistance to penetrate, और एक तरफ है impact test, fatigue test, tension test, hardness test.
यानी कि तन्यता, चीमड़पन, सहनशीलता सीमा, निवेशन के लिए प्रतिरोध, और एक तरफ है संघट्ट परीक्षण, श्रांति परीक्षण, तन परीक्षण, कठोरता परीक्षण। तो ये जो डक्टिलिटी होता है ये हम लोगों का तन सामर्थ्य से रिलेटेड होता है, यानी कि टेंसाइल टेस्ट से रिलेटेड होता है। ये चला जाएगा पहला वाला तीसरे से। और ये जो चीमड़पन होता है ये रिलेटेड होता है यानी कि टफनेस होता है इम्पैक्ट टेस्ट से, यानी कि संघट्ट परीक्षण से। और ये जो है इंडूरेंस लिमिट यानी सहनशीलता सीमा, ये जाएगा फटीग टेस्ट से, तो ये दूसरे से चला जाएगा और ये चौथा चौथे से चला जाएगा। दोस्तों ये जो आंसर किया है ये ऑफिशियल आंसर की है, मेरे द्वारा दिया गया कोई भी आंसर नहीं है। ये ऑफिशियल आंसर की हम आपको बता रहे हैं जो आया था, जिसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन है, according to the Indian standard specification seven H seven G eight means that. भारतीय मानक विशिष्टों के अनुसार सत्तर एच सेवन जी एट का अर्थ है वास्तविक आकार सत्तर एम एम है, छिद्र के लिए सहिष्णु ग्रेड सात है, शाफ्ट के लिए सहिष्णु ग्रेड आठ है। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही? तो उपरोक्त में से दूसरा और तीसरा कथन सही, तो इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। इसमें छिद्र के सहिष्णु ग्रेड सात है और ये शाफ्ट के सहिष्णु ग्रेड आठ है। ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, negative rake is provide on, यानी कि निगेटिव रैक एंगल किसमें प्रोवाइड किया जाता है? तो ये किया जाता है कार्बाइड टूल में, तो इसका बी ऑप्शन हो जाएगा carbide tool. Twenty seven number question है, in drop forging, forging is done by dropping, यानी कि the die with hammer a high velocity, यानी कि पाथ फोर्जन में फोर्ज इनमें से किसे गिराकर किया जाता है? तो ये किया जाता है उच्च वेग पर ठप्पे सहित हथौड़े को गिरा के किया जाता है, जिसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन है, V block is used in workshop to check roundness of a job, यानी वर्कशॉप कार्यशाला में वी ब्लॉक का प्रयोग निम्न में से किसे जांच करने के लिए किया जाता है? तो कार्यशाला में वी ब्लॉक का प्रयोग हम लोग कृत्य की गोलाई नापने के लिए करते हैं, यानी कि roundness of a job. Twenty nine number question है, in which fit shaft diameter is larger than the hole diameter, यानी किस फिट में शाफ्ट का व्यास छिद्र के व्यास की तुलना में अधिक होता है? तो ये होता है इंटरफियरेंस में, यानी कि व्यतिक्रम में होता है। थर्टी नंबर क्वेश्चन है, for a twist drill bit the angle of twist is, ऐंठित बरमे की आने के लिए ऐंठन का जो एंगल होता है कितना होता है? तो ये होता है फिफ्टी नाइन डिग्री। प्लेलिस्ट में है, हमने सारा क्वेश्चन करा दिया है Fitter का, आप वहां से जाके देख सकते हैं वीडियो। Fitter Turner मशीनिस्ट नाम से बना होगा वो playlist. Thirty one number question है, in a lathe operation can be calculated by the formula length of cut by feed into RPM. खराद प्रचाल में किसकी गणना करने के लिए वर्ली सूत्र लेंथ ऑफ कट बटे फीड इंटू आरपीएम यूज किया जाता है, आपको बताना है। तो ये किया जाता है मशीनिंग टाइमिंग के लिए, तो इसका ये ऑप्शन सही हो जाएगा मशीनन समय। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, In a rivet joint distance between two adjacent rivet center is called pitch P. If D is the diameter of rivet in mm, then the minimum pitch for a rivet joint is calculated by, यानी कि एक रिवेट संधि में दो सहवर्ती रिवेट केंद्रों के बीच की दूरी चूड़ी अंतराल पी कहलाती है। यदि रिवेट का व्यास एम एम में डी हो तो रिवेट संधि के लिए न्यूनतम चूड़ी अंतराल की गणना किसके द्वारा की जाती है? तो ये की जाती है D plus thirty M M से। तो इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। ये ऑफिशियल आंसर की है और ये official paper है, ये हमारा द्वारा कोई भी दिया गया आंसर नहीं है। हम आपको बस बता रहे हैं पेपर कैसे आता है और उसका हम बस आंसर बता दे रहे हैं, सॉल्व नहीं करा रहे हैं। थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है, the sum of internal angle of a polygon is determined by, यानी कि एक बहुभुज के आंतरिक कोण का योग किसके द्वारा तय किया जाता है? यह किया जाता है two N minus four into ninety से, तो इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, in a right angle theta is the angle between base and hypotenuse. If base equal to two centimetre and height equal to one centimetre then the value of two tan theta बट्टे one plus tan square theta is, यानी कि एक समत्रिभुज त्रिकोण में एक आधार और कर्ण के बीच का जो एंगल है वो थीटा है। यदि आधार दो सेंटीमीटर ऊंचाई एक सेंटीमीटर है तो टू टेन थीटा बटे one plus tan square theta का मान कितना होगा? तो ये जो होगा फोर बाई फाइव होगा। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, fire is a combination of, यानी कि आग किसका कम्बिनेशन होता है? तो ये कम्बिनेशन होता है ईंधन, उष्मा और ऑक्सीजन का, तो इसका बी ऑप्शन से हो जाएगा ईंधन, उष्मा और ऑक्सीजन, यानी कि फ्यूल, हीट एंड ऑक्सीजन का। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, फाइंड द करेक्ट आंसर, सही का उत्तर ज्ञात करें। तो इनमें से जो एक समकोण बराबर होता है सौ ग्रेड और एक ग्रेड बराबर होता है सौ मिनट और एक मिनट बराबर होता है सौ सेकेंड। इसका, इसका डी ऑप्शन दीजिए सभी। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, cotter joint is used to transmit, cotter संधि किसे संचरित करने में प्रयुक्त होता है? ये प्रयुक्त होता है अच्छी तनन और संपीड़न में, यानी कि एक्सियल टेंसाइल और कंप्रेसिव लोड से। तो इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, अच्छी तनन अथवा संपीड़न भार। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है, two equal force of magnitude ten newton act at angle of ninety degree, their resultant is equal to. दस न्यूटन वाले आकार के दो समान बल नाइन्टी डिग्री कोण पर उनका परिणामी किसके बराबर होगा? तो ये परिणाम होगा दस रूट टू न्यूटन के।
थर्टी नंबर क्वेश्चन है, the metal powder used in thermit welding of steel is. इस्पात के थर्मिट वेल्डिंग में प्रयोग किया जाने वाला धातु पाउडर है, ये होता है aluminium. Forty number question, the formula to find the drilling time to drill a plate of thickness equal to T is where F feed N R P M equal to. तो मोटाई वाली एक प्लेट को बेधने में लगने वाला बेधन काल को प्राप्त करने के लिए सूत्र टी है, जहां एफ भरण है एन आर पी एम में है, तो कौन सा फार्मूला सही होगा? ये होता है T by F into N equal to time होता है, इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, a tool used in cutting an external thread is called a. बाहरी चूड़ी काटने में जिस औजार का प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं? उसे हम लोग बोलते हैं die. Forty two number question है, the least count of a metric vernier caliper having 25 division on a vernier scale matching with 24 division of a main scale, one main scale division को पॉइंट फाइव एम एम is. यानी मुख्य पैमाना, एक मुख्य पैमाना खंड जीरो पॉइंट फाइव एम एम के 24 भागों से मिलान करने वाले वर्नियर पैमाने पर 25 भागों वाले मीट्रिक वर्नियर कैलिपर की अल्पतमांक क्या होगी? ये होगी zero point zero two M M. Forty three number question है, the included angle in Acme thread is. Acme thread में जो एंगल होता है कितना होता है? ये 29 डिग्री होता है, ये तो आप लोगों को पता होगा, हम बताए थे, वीडियो जाके देख लीजिएगा। इस पर एक स्पेशल वीडियो बना है स्क्रू थ्रेड पर, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, for achieving a specific surface finish in a single point cutting point turning the most important factor to be controlled is. यानी कि एकल अनी खरादन में विशिष्ट पृष्ठ परिष्कार प्राप्त करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण कारक उपादान जिसे नियंत्रित किया जाएगा वह है, तो यह जो रहता है ये रहता है feed. Forty five number question है, a dynamometer is a device used for the measurement of. Dynamometer युक्ति किसको मापने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो जो डायनामोमीटर प्रयोग किया जाता है यह किया जाता है धातु कर्तन के दौरान बलों को नापने के लिए किया जाता है, यानी फोर्सिंग ड्यूरिंग मेटल कटिंग के दौरान किया जाता है, तो इसका भी ऑप्शन सही हो जाएगा। फोर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, climb milling is chosen while machining because. Machining द्वारा काम करते समय अधोभ्रमी कर्तन यानी कि मिलिंग क्लाइंब चुना जाता है क्योंकि क्योंकि यह बेहतर पृष्ठ परिष्करण देता है, यानी कि better surface finish can be obtained. Forty seven number question है, in blanking operation the clearance provided is. Blank operation में क्लियरेंस प्रदान किया जाता है, यह किया जाता है पंच पर किया जाता है, यानी कि ऑन पंच।
फोर्टी एट नंबर क्वेश्चन है, the blank diameter used in thread rolling will be a little large than the pitch diameter of thread. ये से यानी चूड़ी बेलन में प्रयुक्त रिवेट का व्यास कितना होता है? ये होता है चूड़ी के पिच व्यास से थोड़ा बड़ा होता है, तो इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, single point thread cutting tool should be ideally है, यानी कि एकल बिंदु कर, चूड़ी कर्तन औजार में आदर्शतः निम्न में से क्या होना चाहिए? ये होता है zero rake angle. Fifty number question है, normalising of steel is done by, इस्पात का प्रसामान्यीकरण इनमें से किसके द्वारा किया जाता है? ये किया जाता है क्रांतिक तापमान के ऊपर उष्मित करके तथा उसके पश्चात वायु प्रशीतन करके, यानी कि heating above critical temperature follow by air cooling. Fifty one number question है, the cupola is used to make, cupola furnace का प्रयोग किसको बनाने के लिए किया जाता है? तो क्यूपोला फर्नेस किया जाता है कास्ट आयरन को बनाने के लिए, तो इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा ढलवा लोहा। फिफ्टी टू नंबर क्वेश्चन है, the material used for coating the electrode is called, यानी कि इलेक्ट्रोड को विलेपन के लिए प्रयोग किए जाने वाले पदार्थ को क्या कहते हैं? तो उसे हम लोग बोलते हैं फ्लक्स। इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा फ्लक्स। फिफ्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है, in a micrometer if zero graduation of the thimble is above the datum line when the face are in the contact the error is, यानी माइक्रोमीटर में थिम्बल का अंकन जीरो निर्देशित रेखा से ऊपर है जबकि अग्रभाग संपर्क में तो त्रुटि है, ये जो त्रुटि होगी ये होगी निगेटिव यानी कि ऋणात्मक होगी। फिफ्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, aluminium is extracted from the ore, aluminium निम्न अयस्क से निकाला जाता है, तो एल्युमिनियम जो नि-, निकाला जाता है ये निकाला जाता है बॉक्साइट से, तो इसका भी ऑप्शन सही हो जाएगा। फिफ्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, lead is extracted from the ore, lead किससे प्राप्त किया जाता है? ये गैलेना से निकाला जाता है, इसका होता है पीबीएस होता है गैलेना, इसका फार्मूला होता है पीबीएस गैलेना का। फिफ्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, vernier protractor is used for measurement of, vernier protractor का प्रयोग किसको मापने के लिए किया जाता है? तो वर्नियर प्रोटेक्टर से हम लोग एंगल मापते हैं, आप लोगों को पता होगा, तो इसका भी ऑप्शन हो जाएगा एंगल। फिफ्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, एक माइक्रोन बराबर कितना एम एम होता है? तो एक माइक्रोन बराबर होता है ten to the power minus three M M, तो इसका सही ऑप्शन ऑप्शन नंबर से zero point zero zero one M M हो जाएगा। फिफ्टी एट नंबर क्वेश्चन है, try square is used to measure, try square किसको मापने के लिए प्रयोग करते हैं? तो ये जब आपको नाइन्टी डिग्री पर नापने के लिए करते हैं, तो इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ninety angle of job. Fifty nine number question है, the best position to hold the job in the vice when filling is, रेतते समय बांक में कृत्य को रखने की सर्वोत्तम स्थिति होती है, जो सर्वोत्तम स्थिति होती है वो कहने का स्तर होता है, तो इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा।
साठ नंबर क्वेश्चन है, the number of teeth per unit length are least in, दंतुर प्रति इकाई लंबाई की संख्या न्यूनतम होती है, तो ये होती है बस्टर्ड रेती में, यानी कि बस्टर्ड फाइल इसका सही ऑप्शन हो जाएगा option number A. Sixty one number question है, area of a triangle is equal to, त्रिभुज का क्षेत्रफल किसके बराबर होता है? तो त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बटा दो आधार गुणा ऊंचाई होता है, तो आप लोग को भी पता होगा, इसका डी ऑप्शन से हो जाएगा। सिक्सटी टू नंबर क्वेश्चन है, sum of internal angle of a pentagon is, पंचभुज के आंतरिक कोणों का योग कितना होता है? तो पंचभुज के आंतरिक कोणों का योग होता है पाँच सौ चालीस degree. Sixty three number question होता है, the ratio of isometric length to true length is, isometric लंबाई से सत्य लंबाई का अनुपात कितना होता है? तो ये जो रेशियो होता है ये तो जीरो पॉइंट एट वन फाइव होता है। सिक्सटी फोर नंबर क्वेश्चन है, the symbol of medium finish is, medium finish का चिन्ह क्या है? तो होता है दो triangle. Sixty five number question है, the portion of file which is not hardened is, रेती का वह भाग जो कठोरीकृत नहीं होता है वो होता है टैंक, टैंक जो होता है ये कठोरीकृत नहीं होता है। सिक्सटी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, the corresponding value of minus forty degree Celsius in degree Fahrenheit equal to, degree Fahrenheit minus forty degree का समतुल्य मान कितना होगा? ये फ़ारेनहाइट में माइन उतना ही होता है, ये दोनों सेम होता है, माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस और माइनस चालीस डिग्री फ़ारेनहाइट ये दोनों सेम होता है। सिक्सटी सेवन नंबर क्वेश्चन है, twenty five twenty five point four M M is equal to, पच्चीस दशमलव चार एम एम किसके बराबर है? ये बराबर होता है एक इंच के, एक इंच बराबर होता है पच्चीस दशमलव चार एम एम के। Sixty eight number question है, which one of the following is an ore of silver, कौन सा सिल्वर का ओर है? आपको बताएं तो अर्जेंटाइट जो होता है ये रजत का अयस्क होता है, यानी कि सिल्वर का अयस्क होता है। सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, the value of three square plus two degree into eleven degree is है, ये हो जाएगा दस। सत्तर नंबर क्वेश्चन है, तरल बूंदे या गैसीय बुलबुले सदैव गोलाकार होते हैं किस कारण से? ये जो होते हैं ये सरफेस टेंशन के कारण होते हैं, यानी कि यानी कि the liquid drop और gas bubble are always spherical spherical due to surface tension. Seventy one number question है, the average diameter of six bushes in is eighty M M, if a bush is included then average become eighty point two M M, find the diameter of seventh bush. छः बुश का औसत व्यास अट्ठारह एम एम है, यदि एक बुश सम्मिलित किया जाता है तो औसत हो जाता है अट्ठारह दशमलव दो एम एम। सातवें बुश का व्यास कितना होगा? तो ये जो व्यास हो गया उन्नीस दशमलव चार एम एम होगा।
अब इधर मैथ आ रहा है कि साइन पैंतालीस माइनस कॉस पैंतालीस का, का मान कितना होगा, इसे सॉल्व करेंगे तो जीरो आ जाएगा। कह रहा है brass is an alloy of copper and, यानी ब्रास किसका मिश्रण, किसका अयस्क है, पीतल जो होता है ये तांबा और किसका मिलकर बना होता है, तांबा और जिंक होता है। सेवेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है, a train is running at a speed of five metre per second then the distance relative in one hour is. एक ट्रेन पाँच मीटर पर सेकंड की चाल से चल रही तो एक घंटे में कितनी दूरी तय करेगी, तो एक घंटे में जो दूरी तय करेगी ये अट्ठारह किलोमीटर तय करेगी। सेवेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन है कि साइन थीटा दिया जाता है तो साइन थीटा बराबर होता है लंब बटा कर्ण, तो इस सी ऑप्शन से हो जाएगा लंब बटा कर्ण। सेवेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, one horse power is equal to एक अश्व शक्ति बराबर कितना होता है, तो एक अश्व शक्ति बराबर होता है सात सौ छियालीस वाट के, इसका डी ऑप्शन से हो जाएगा। सेवेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन है, the unit of resistance is, प्रतिरोध की इकाई क्या होती है, तो प्रतिरोध की इकाई ओम होती है। सेवेंटी एट नंबर क्वेश्चन है, magnification magnifying glass is used for, यानी कि आवर्धक लेंस का प्रयोग किसके लिए किया जाता है, तो आवर्धक लेंस का जो प्रयोग किया जाता है ये जाप को सही मापने के लिए किया जाता है, यानी to accurate measure the जाप के लिए किया जाता है, तो इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, an isometric view show, isometric दृश्य क्या दर्शाता है, ये दर्शाता है जाप का तीन भुजाएं बताता है, यानी थ्री साइड्स ऑफ जाप बताता है। अस्सी नंबर क्वेश्चन है, बेंच वाइस स्पिंडल है, बेंच वाइस जो तुर्क में होती है क्या होती है, ये होती है स्क्वायर थ्रेड होती है, यानी कि वर्गाकार चूड़ियाँ होती हैं बेंच वाइस के स्पिंडल में। इधर है जनरल एप्टीट्यूड, या पढ़ लीजिएगा ये सब आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। इधर रीजनिंग है, आप लोग देख लीजिए बस क्वेश्चन बस। अब यहाँ पे एट्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, पृथ्वी का बातम परत है, तो पृथ्वी का जो बातम परत होता है उसे हम लोग क्रस्ट बोलते हैं, तो यानी भूपृष्ठ बोलते हैं। नाइन्टी नंबर क्वेश्चन है, who is the first Lokpal of India, Bharat के प्रथम लोकपाल कौन है, भारत के प्रथम पिनाकी चंद्र घोष हैं। नाइन्टी वन नंबर क्वेश्चन है, who announce the budget on the floor of the parliament, यानी संसद के सदन का बजट की घोषणा कौन करता है, ये करते हैं फाइनेंस मिनिस्टर, यानी कि वित्त मंत्री करते हैं, तो इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा वित्त मंत्री। नाइन्टी टू नंबर क्वेश्चन है, what case causes twinkling of star, यानी तारों के चमकने के पीछे का क्या कारण है, जो होता है एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन होता है, यानी कि वायुमंडलीय अपवर्तन होता है, तो इसका बी ऑप्शन से हो जाएगा वायुमंडलीय अपवर्तन। नाइन्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है, the ratio of the cost price And the selling price is four ratio five, the profit percentage is, यानी कि लागत मूल्य और बिक्री मूल्य का जो अनुपात है वो चार अनुपात पाँच है, तो लाभ का परसेंट कितना होगा? तो ये होगा पच्चीस परसेंट। इसे आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। ये देखिए इधर रीजनिंग चालू हो गया है, फिर इसे आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। इसमें है अगला क्वेश्चन कि प्रकाश वर्ष का मात्रक क्या है? प्रकाश वर्ष का मात्रक होता है दूरी का। प्रकाश वर्ष किसका मात्रक होता है? ये होता है दूरी का। 96 नंबर क्वेश्चन है, महाभारत प्रसिद्ध प्राचीन कलिंग का हिस्सा किसका क्षेत्र बना है? यह बना है उड़ीसा, इसका भी सी ऑप्शन से हो जाएगा उड़ीसा। 97 नंबर क्वेश्चन है, समुद्र पत्तन जो उड़ीसा राज्य में नहीं है यह है कांडला, जिसका ए ऑप्शन से हो जाएगा कांडला। 98 नंबर क्वेश्चन है, उड़ीसा में जुआंग किसका नाम है? यह है जनजाति का नाम जुआंग। जुआंग जो जनजाति होती है उड़ीसा में पाई जाती है। 99 नंबर क्वेश्चन है कि चित्र में आयतों की संख्या की गणना कीजिए, इसमें जो आयत की संख्या अट्ठारह है। और ये लास्ट क्वेश्चन है, यह है, आप लोग देख लीजिएगा, सॉल्व कर लीजिएगा। दोस्तों अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। जिन लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो लोग सब्सक्राइब कर लें। और Fitter, Turner और मशीनिस्ट का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैकेनिकल का सारे क्वेश्चन कराए जाते हैं चैप्टर वाइज, बहुविकल्पी क्वेश्चन। Thank you.